नमस्कार दोस्तों, Majha Technical चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आप अपने YouTube channel पे किसी वीडियो को आप प्राइवेट मोड में डाल दिए हुए हैं और अब आप इस टेंशन में पड़े हुए हैं कि उस वीडियो का जो Watchtime है वो चैनल पे इंक्लूड किया जाएगा या फिर नहीं किया जाएगा, या फिर उस वीडियो को लेकर जितना भी Watchtime आपके चैनल पे चला हुआ है क्या उस Watchtime को यूट्यूब की तरफ से काट लिया जाएगा, वो आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। भले ही वहाँ पे सिचुएशन दो हो सकता है, हर क्रिएटर्स का सिचुएशन दो है, दो जगह वहाँ पे यूट्यूबर टेंशन लेते हैं। पहला जो जगह है वो हम आपको बता दें कि हो सकता है आप अपने वीडियो को जो है या फिर आप अपने YouTube channel को जो है monetization के लिए अंडर रिव्यू में आप डाल दिए हैं। जैसे ही आपके चैनल पे 4000 घंटा पूरा हुआ है, आप अपने चैनल को अंडर रिव्यू में monetization अप्लाई कर दिए हैं और उसी समय किसी कारण से आपके चैनल पे स्ट्राइक आया है या फिर आपको लग रहा है कि वो वीडियो जो है रिस्की है या फिर किसी कारण से, कारण वो आप समझ रहे होंगे, किसी कारण को लेकर अगर उस वीडियो को आप प्राइवेट मोड में डाल दिए हुए और उस समय आप ये टेंशन लेकर बैठे हुए हैं कि क्या उसका जो Watchtime है वो माइनस कर दिया जाएगा या फिर नहीं किया जाएगा, तो हम आपको बता दें, देखिए सबसे पहले आपको स्क्रीन पे हम आपको एक स्क्रीनशॉट दिखा रहे हैं जो कि यूट्यूब के monetization पॉलिसी के लिए ये काउंट किया जाता है, यानी कि जितना भी इस पे आप आंकड़ा देख रहे हैं, चाहे आप वीडियो को डिलीट कर दीजिए या फिर वीडियो को आप प्राइवेट मोड में डाल दीजिए या फिर उस वीडियो को आप वहां पे अनलिस्टेड कर दीजिए या फिर आप किसी भी वीडियो को आप गूगल एडवर्ड के द्वारा आप वहां पे चलाते हैं। गूगल एडवर्ड का मतलब क्या होता है वो भी आप समझ लीजिए। काफ़ी सारे ऐसे यूट्यूबर को आप देखते होंगे जो अपनी वीडियो को जो है एडसेंस की तरफ से वहां पे प्रमोट करवाते हैं, यानी कि विज्ञापन देकर आप अपने वीडियो को वहां पे चलवाते हैं, तो उसका भी watch time YouTube monetization policy के लिए काउंट नहीं किया जाता है। तो जो चार पांच हम आपको स्थिति बताए हैं, ये चारों पांच स्थिति देखने के बाद ये स्पष्ट हो जाता है कि अगर आप किसी वीडियो को अपने चैनल पे Private कर दिए हैं तो उसका जो भी Watchtime है वो आपके चैनल से माइनस कर दिया जाएगा। अब यहाँ पे दो स्थिति है, हो सकता है आपके चैनल का monetization इनेबल हो गया होगा, इनेबल हो चुका है, उसके बाद भी उस वीडियो का जो Watchtime है वो आपके चैनल से माइनस कर दिया जाएगा, लेकिन उससे आपका चैनल किसी तरीके से इफेक्टेड नहीं होने वाला है, क्योंकि ऑलरेडी आपके चैनल का monetization इनेबल हो चुका है। लेकिन अगर आप अपने चैनल को अंडर रिव्यू में डाले हुए हैं और उस समय आप किसी वीडियो को आप वहां पे प्राइवेट मोड में डाल देते हैं तो ध्यान रखिए उसका जो भी Watchtime होगा वो आपके चैनल से माइनस हो जाएगा और साथ ही साथ व्यू भी आपका माइनस हो जाएगा। इसका मतलब साफ हो जाता है कि जब वीडियो को आप Private करते हैं उसका Watchtime वहां पे माइनस होता है, तो 4000 घंटा जो क्राइटेरिया है उसमें आपका जो Watchtime है वो वहां पे घट जाएगा। और जैसे ही 4000 घंटा से कम आपके चैनल पे Watchtime होता है, आपके चैनल का जो monetization है वो अंडर रिव्यू में ही रोक दिया जाएगा और तब तक रोक कर रखा जाएगा जब तक आपके चैनल पे साल भर के अंदर, यानी कि जो भी एक साल पूर्णे में आपके चैनल पे बाकी होगा, उतना दिन के अंदर अगर 4000 घंटा पूरा नहीं होता है तो आपके चैनल का monetization इनेबल नहीं होगा। लेकिन अगर एक या दो महीना बचा हुआ है या फिर जितना भी दिन बचा हुआ है, अगर जो घटा हुआ Watchtime जैसे ही आपके चैनल पे पूरा हो जाता है, तुरंत आपके चैनल का monetization इनेबल करके यूट्यूब की तरफ से दे दिया जाता है। तो खास इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले थे कि काफ़ी सारे ऐसे यूट्यूबर हैं जो किसी न किसी कारण को लेकर अपने वीडियो को अपने चैनल पे प्राइवेट मोड पर जाकर डाल दिए हुए हैं। अब वो ये सोच रहे हैं कि जिस वीडियो को हम प्राइवेट मोड में डाले हुए हैं, क्या उसका व्यू या फिर Watchtime मेरे चैनल से माइनस किया जाएगा या फिर माइनस नहीं किया जाएगा। तो दोनों स्थिति में आपका जो Watchtime है या फिर व्यू है वो कट हो जाता है। चाहे आपका चैनल जो है monetization हो चुका है उसके बावजूद भी उस वीडियो का Watchtime और व्यू कट हो जाएगा, या फिर आप अपने चैनल को अंडर रिव्यू में डाले हुए हैं उस स्थिति में आपका जो Watchtime है और व्यू है वो वहाँ पे कट हो जाता है। तो इसका मतलब साफ हो जाता है कि किसी भी YouTube Video को अगर आप प्राइवेट मोड में डालते हैं या फिर अनलिस्टेड मोड में डालते हैं या फिर डिलीट करते हैं तो उसका जो Watchtime और व्यू होता है वो ऑटोमेटिक आपके चैनल से कट हो जाता है।